योग श्रृंखला की इस कड़ी में आज प्राणायाम का क्रम है। प्राणायाम से पूर्व हम लोग वैदिक मंत्रों का, वैदिक सूत्रों का उच्चारण करें। कमर सीधी कर बैठ लें, दोनों हाथ गोदी में। योग के महत्वपूर्ण सूत्र को उच्चारण करते हैं। ओंकार बिंदु संयुक्तम नित्यं ध्यायन्ति योगिनः कामदं मोक्षदं चैव ओंकाराय नमो नमः। प्राणायाम की इस कड़ी में सर्वप्रथम हम प्राण के बारे में जानें कि प्राण क्या होता है। What is the prana? शास्त्रों में कहा गया है प्राणयति जीवयति इति प्राणः। जिसे धारण करके प्राणी अपने जीवन को बनाए रखने में सामर्थ्य होता है वही प्राण है। वेदों में कहा गया है प्राणो वै ब्रह्म। प्राण को ब्रह्म कहा गया है। ब्रह्म इसलिए पूरी सृष्टि का सृजन और पूरी सृष्टि का संचालन इन्हीं प्राण से होता है। और प्राण को धारण करने के वजह से ही मनुष्य को प्राणी कहा गया है। प्राणी प्राण को जो धारण करके जीवित रहता है वही प्राणी है। वैसे प्राणों के बारे में शास्त्रों में अलग अलग ग्रंथों में सिद्ध सिद्धांत पद्धति, हठ प्रदीपिका, घेरंड संहिता, बहुत सारे अलग अलग योग के अलग अलग योगोपनिषद, बहुत सारे उपनिषद जिसमें प्राण का विस्तृत वर्णन किया गया है। कहा गया है प्राण, अपान, समान, उदान, व्यानस्य, नागः, कृकलः, देवदत्तो, धनंजयः। ये दस प्राण हैं। पांच को महाप्राण कहा गया है और पांच को उपप्राण की उपमा दी गई है। ये महाप्राण है हमारे शरीर के अलग अलग अंगों पे स्थित है।
चिकित्सा शास्त्र में देखा जाए तो इनके कर्मों के अकॉर्डिंग, कर्मों के अनुसार ही प्राण का स्थान निश्चित किया गया है और जैसा काम है वैसे ही इस प्राण का अलग अलग नाम दिया गया है। लोगों का अलग अलग मतैक्य है कि प्राण क्या अलग अलग है, नहीं, प्राण एक ही है जो जीवन को धारण करता है, लेकिन उनके काम, उनके क्रियाकलाप के अनुसार उसका नामकरण किया गया है। हृदय प्राणो, हृदय स्थल में प्राण का निवास है। गुदे अपानः, गुदा स्थल है, वहाँ पे अपान का स्थान है। समानो नाभि मंडले, समान जो हमारे नाभि प्रदेश में है। उदानः कंठ देशस्य, उदान कंठ प्रदेश में है। और व्यानः सर्व शरीर का, व्यान सर्वत्र शरीर में बताया गया है। इस प्रकार से प्राण हमारे संपूर्ण शरीर में जीवन का आधार है और सारे जितने भी क्रियाकलाप का संचालन होता है उसका एकमात्र आधार प्राण को ही माना गया है। इसलिए प्राण की महत्ता शास्त्रों में सबसे अधिक है और जिस प्राणी में जितना अधिक प्राण होती है वह उतना ही ज़्यादा सामर्थ्यशाली, शक्तिशाली और शरीरशाली माना जाता है। और उतने अंदर उसके अंदर के विवेक, प्रतिभा, क्षमता सब कुछ इस प्राण पे ही निर्भर करता है। इसलिए व्यक्ति को कहते हैं ना प्राणवान है, निष्ठावान है, बहुत सारे अलग अलग नामों से जाना जाता है। हमारे शरीर में पंचकोश है, पंचकोश में से एक कोश का नाम है प्राणमय कोश। तो प्राणमय कोश वह है जो प्राण से बनता है। इसमें अन्नमय से शुरू होता है, अन्न से ही प्राण सृजित होता है और प्राण और प्राण से मनोमय, मनोमय से विज्ञानमय, विज्ञान से फिर आनंदमय की सृजन हो, सृजना होती है। तो कहने का तात्पर्य मेरा ये है कि ये प्राण सर्वश्रेष्ठ है और इसी प्राण का जब हम आयाम करते हैं तो प्राणायाम कहता है। क्योंकि प्राणायाम दो शब्द से मिलकर बना है, प्राण और आयाम। प्राण मीन्स होता है जीवनी शक्ति, आयाम का दो अर्थ होता है। एक तो होता है नियंत्रित करना, कंट्रोल करना, वश में करना, और दूसरा है उसको वृद्धि करना, बढ़ाना। कहने का तात्पर्य है नियंत्रण किसको करें? नियंत्रण अपनी इंद्रियों का है। जो ग्यारह एकादश इंद्रिय कही गई है, वो एकादश इंद्रियों का हमें नियंत्रण करना, कंट्रोल करना और वृद्धि किसे करना, शरीर के अंदर जो प्राण शक्ति है उसका उसका हमें वृद्धि करना चाहिए। तो प्राणायाम कुल मिलाकर के हमारे प्राण की वृद्धि है। प्राणस्य आयामो गतिरोधः प्राणायामः। प्राण को आयाम देना, प्राण को बढ़ाना, प्राण को वश में रखना, प्राण को नियंत्रित करना, ये प्राणायाम है। महर्षि पतंजलि ने कहा है तस्मिन सति श्वास प्रश्वासयोर गति विच्छेदः प्राणायामः। तस्मिन, तस्मिन मतलब उसके बाद, किसके बाद? जब हमारा आसन सिद्ध हो जाए। मित्रों, आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ऐसा नहीं कभी भी आप बैठ गए और प्राणायाम करना शुरू कर दिए। आपको स्थिरता जरूरी है। स्थिरता के लिए आवश्यक है पहले आसन की सिद्धि। आप लंबे समय तक एक ही आसन में बैठने का प्रयास करें। आप जब एक ही आसन में बैठने का प्रयास करेंगे, स्थिरता आ जाएगी। तो स्थिरता आ जाएगी तो होगा यूं कि आपका प्राण स्वयं ही क्या है, स्थिर होना शुरू है। योग शास्त्र में कहा गया है, योग में चले वाते चले चित्तम निश्चले निश्चलम भवेत्। प्राणवायु का चंचल, प्राणवायु के चंचल होने से हमारे चित्त की चंचलता आती है और प्राणवायु के निश्चल होने से हमारे चित्त में निश्चलता आती है। अर्थात प्राण के साथ चित्त का गहरा संबंध है। प्राण को स्थिर कर दें तो सब कुछ स्थिर हो जाता है। वैसे हमारे उपनिषदों में योग उपनिषद है, तो योग उपनिषद में कहा गया है, योग तत्वोपनिषद में कहते हैं कि हमारे संपूर्ण व्यक्तित्व, हमारा संपूर्ण जीवन दो ही तत्वों पर निर्भर करता है। एक होता है काम, कामनाएं और दूसरे होते हैं प्राण। तो कामना जो होती है उसकी पूर्ति, उसके कंट्रोल करना मुश्किल है व्यक्ति का, लेकिन यदि व्यक्ति यदि प्राण को नियंत्रित कर ले तो दूसरे तत्व को नियंत्रित करना आसान हो जाता है। प्राण व्यक्ति के हाथों में होता है, उसको स्थिर कर सकता है वो। इसलिए प्राणायाम की महत्ता हमारे शास्त्रों में बताया गया है। त्रिशिखी ब्रह्मोपनिषद में कहा गया है, निरोधा सर्ववृत्तीनाम प्राणायाम, सभी प्रकार के वृत्तियों का निरोध कर देना। वृत्ति मतलब कई प्रकार की गति, कई प्रकार की चंचलता, कई प्रकार के जो आ, उसमें वृत्तियां, कई प्रकार के अवरोध उत्पन्न हो रहा है, उसको हर प्रकार से निरोध कर देना, इसी को प्राणायाम कहा गया है। और प्राणायाम की जब सिद्धि होती है, प्राणायाम इसलिए किया जाता है, महर्षि पतंजलि ने पातंजल योग सूत्र में कहा गया है प्राणायाम कर में, ततः क्षीयते प्रकाशावरणम। क्योंकि आप सबको लग रहा हो कि प्राणायाम आखिर करें तो क्यों करें, प्राणायाम करने से ततः क्षीयते, उसके करने से क्षीयते प्रकाशावरणम, जो हमारे आत्मा के ऊपर जो आवरण चढ़ी हुई है, क्षीयते, क्षीयते मतलब होता है नष्ट हो जाना। जो आत्मा के ऊपर जो आवरण है वो नष्ट होता है। वैसा ही है जैसे अंगारे हैं, अंगारे के ऊपर में राख होता है, जैसे राख को हटा दिया जाए तो प्राणायाम क्या है, उस श्वास प्रश्वास की प्रक्रिया से जैसे राख हवा के झोंके से जैसे हट जाती है और अंदर के अंगारे धधकने लग जाती है, वैसे ही प्राणायाम से हमारे अंदर की कलुषता, हमारे अंदर की जो चित्त के जो कुसंस्कार है, वे सारे के सारे नष्ट होने लग जाते हैं। महत्वपूर्ण है। दूसरा कहा गया है धारणासु च योग्यता मनसा, धारणा करने की क्षमता आती है। धारणा करने की क्षमता मतलब जहाँ कहीं भी आप कंसंट्रेशन करना चाहें, जहाँ कहीं भी मन को लगाना चाहे, वहाँ पे लगा सकते हैं आप। यदि प्राणायाम नहीं है तो मन में चंचलता बनी रहे बनी रहेगी आपका, और आपका उछल कूद चलता रहेगा। इसलिए महत्वपूर्ण आवश्यक है सर्वप्रथम हमें प्राण की चंचलता को अवरुद्ध करना, प्राण को नियंत्रित करना। और प्राण जब नियंत्रित होता है तो हम लोग क्या है, सब कुछ हमारा नियंत्रित होता जाए। योग शास्त्र में कहा गया है, पंच शिखोपनिषद है। पंच शिखोपनिषद में कहा गया है तपो न परा, तपो न परम प्राणायामात, प्राणायाम से बड़ा कोई तप नहीं है। और जब प्राणायाम सिद्ध हो जाती है तो हमारे शरीर के अंदर की जितने भी अशुद्धियां हैं वो दूर हो जाती हैं, नाड़ियाँ शुद्ध हो जाती हैं और हमारे अंदर के ज्ञान का प्रकाश फैलने लग जाता है।
तो इस प्रकार से प्राणायाम की महत्ता हमारे उपनिषदों में तो भरा पड़ा है। पूरे पूरे जितने भी योग के शास्त्र है प्राणायाम की महत्ता गाते गाए थकते नहीं हैं। मैं तो यही कहूँगा कि केवल शारीरिक प्रक्रियाओं की अपेक्षा आप अगर प्राणिक स्तर पे प्राणायाम को यदि हम लोग लंबे समय तक करने का प्रयास करें, लेकिन योग शास्त्र में कुछ निर्देश दिया गया है आहार विहार का। ऐसा नहीं कि आपने जैसे अभी आप वीडियो देखे और देखने के बाद तुरंत ही बैठने लग गए, नहीं साहब मुझे तो तीन घंटा करना है, तो आपके लिए नुकसानदायी हो सकता है, क्योंकि ये सारे सारे गुरुगम्य हैं। जानकार व्यक्ति से ज़रूर मार्गदर्शन लेना चाहिए, कहीं भी वीडियो देखकर शुरू ना करें। सामान्य क्रम में जो हम बताएंगे आपको निर्देश के साथ, उसको आप सुनते रहिए और उसके अकॉर्डिंग करेंगे तो आपको नुकसान नहीं होगा। आहार विहार महत्वपूर्ण है, समय का निर्धारण महत्वपूर्ण है। सुबह जो संधि काल संध्या का समय है वो महत्वपूर्ण प्राणायाम का, सूर्योदय का समय प्राणायाम के लिए महत्वपूर्ण है। खाली पेट होनी चाहिए, आप खाली पेट करें ज़्यादा अच्छा है। स्वच्छ वातावरण हो, प्रदूषित वातावरण ना हो, वृक्ष हो, वहाँ पे अच्छे अच्छे फूल पौधे वृक्ष वनस्पतियाँ खुशबूदार हो, वहाँ पे प्राणायाम करें। प्राकृतिक सुषमा वहाँ पे हो। तो इन सारे महत्वपूर्ण बिंदुओं को हमें ध्यान रखना चाहिए प्राणायाम करने से पहले। और आहार विहार तो महत्वपूर्ण है, इंद्रियों का संयम महत्वपूर्ण है, ब्रह्मचर्य का पालन महत्वपूर्ण है। तो इन बिंदुओं को ध्यान में रखकर हमें प्राणायाम का अभ्यास करना चाहिए। अब एक चीज़ और मैं महत्वपूर्ण बता रहा हूँ, प्राणायाम से पूर्व महत्वपूर्ण कौन सी ऐसी प्रक्रिया जो हमें जानना बहुत ही आवश्यक है, उसको जान लेना चाहिए। अगर आप इसको नहीं कर पाए तो जितने भी प्राणायाम करेंगे वो सारे आपके लिए निष्फल हो जाएगा। ये हमारा ब्रीदिंग सिस्टम, श्वास प्रश्वास की प्रक्रिया। श्वास प्रश्वास की प्रक्रिया कैसी होनी चाहिए इसको ध्यान रखें। अगर श्वास श्वसन की प्रक्रिया सही नहीं है तो प्राणायाम जितने भी करेंगे वो आपके लिए नुकसानदायक। वैसे कहा जाता है हमारा श्वसन इस शरीर को एक पोली बांसुरी के रूप में उपमा दी गई है शास्त्रों में। बांसुरी वैसा होता है कि फूकने वाला जैसा फूकेगा उसमें आवाज़ उसी प्रकार से निकलता है। तो ये शरीर हमारी पोली बांसुरी है, इसमें इसमें सात जो छिद्र है, सरगम जो बना हुआ है, जो मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर, अनाहत, विशुद्धि, आज्ञा और सहस्रार, ये सारे ये तीन जो सात जो चक्र हमारे पास है, ये इस बांसुरी के सात छिद्र है। और इसमें से जो निकलने वाली जो ध्वनि है वो ध्वनि निर्धारित होती है उसमें फूकने वालों की गति पे। तो जो हम जो श्वसन की प्रक्रिया जो श्वास प्रश्वास करते हैं रियल में देखिए, और मैं तो आपको एक चीज़ आज बताने वाला हूँ, जितने भी रोग शरीर में आती है वो रोग आती है प्राणों के व्यतिरेक से। चूँकि मैं लंबे समय से चिकित्सा चिकित्सा जगत से जुड़ा हुआ हूँ, तो जब मेरे पास कोई पेशेंट आता है तो एक ही चीज़ कहता है, तो मैं उसके प्राण को, उसके श्वसन की तरीका को चेक करता हूँ, तो लगभग मान लीजिए आप 50% व्यक्ति श्वास की प्रक्रिया ही गलत करता है। सिर्फ उसे कुछ नहीं करना पड़ता, श्वास प्रश्वास करना सिखा देते हैं और बस वो व्यक्ति स्वस्थ होता हुआ चला जाता है।
तो मित्रों, आपको भी करना चाहिए। आज मैं उसी क्रम को प्राणायाम से पहले बताने वाला हूँ ब्रीदिंग। आपको कैसा करना चाहिए, श्वसन कैसा लेना चाहिए, किस प्रकार लेना चाहिए, इसके पश्चात मैं आपको प्राण नाड़ी शोधन प्राणायाम के बारे में चर्चा करूंगा। ब्रीदिंग है थ्री टाइप्स ऑफ ब्रीदिंग, तीन प्रकार की श्वसन है। इसमें जो पहली बार देख रहे हैं वो भी, और जो हमारे पुराने साथी हैं उनको भी जान लेना चाहिए कि ब्रीदिंग कैसे होनी चाहिए और सामान्य व्यक्ति के ब्रीदिंग किस प्रकार से लेना चाहिए और किस प्रकार से नहीं लेना चाहिए, इसको ध्यान रखना चाहिए। थ्री टाइप्स ब्रीदिंग तीन प्रकार के बताए गए। पहले है उदर श्वसन, पेट से श्वास लेना, और दूसरा है वक्षीय श्वसन, वक्ष प्रदेश से श्वसन की प्रक्रिया करना, और तीसरे कहते हैं हम लोग क्लेविकल ब्रीदिंग या फिर हम लोग कहते हैं योग शास्त्र में यौगिक ब्रीदिंग कहते हैं। ये थ्री टाइप के ब्रीदिंग है, तीनों ब्रीदिंग को हमें ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपके सामने ये चर्चा करूंगा कि उदर श्वसन कैसा होता है, ये महत्वपूर्ण है और यही जन सामान्य के लिए श्वसन की प्रक्रिया है। उदर श्वसन इसलिए बता रहा हूँ, आप कभी छोटे बच्चे जो एक साल या डेढ़ साल के बच्चे हो, उस बच्चे को देखे होंगे जब सो रहे हो तो जब श्वसन की प्रक्रिया करता है उसके नाभि प्रदेश को देखिए कि अप एंड डाउन होता रहता है। इसका मतलब कि छोटा बच्चा भी एक योगी होता है, छोटा योगी होने के वजह से उनकी हर प्रक्रिया योग की होती है। तो उनकी श्वसन की प्रक्रिया क्या होता है, ये वो उनका श्वसन की प्रक्रिया जो एब्डोमिनल होती है। तो एब्डोमिनल ब्रीदिंग हमें भी चाहिए। कैसे करेंगे इसे आप? आप अपने बाएं हाथ पेट में रख लीजिए और दाएं हाथ चेस्ट में रख लीजिए। अब जो श्वास लंबी गहरी श्वास भरिए, पेट को फुलाइए और श्वास को जब छोड़ेंगे धीरे धीरे तो पेट को अंदर दबाते जाइए। श्वास को भरिए, पेट को फुलाइए और श्वास को छोड़ेंगे तो पेट को अंदर दबाना है। चेस्ट वाले रीजन अपनी जगह पे स्थिर रहेगा। एब्डोमिनल ब्रीथिंग, इसी कहीं कई लोग डायफ्रामिक ब्रीथिंग भी कहते हैं, क्योंकि डायफ्राम इससे अप एंड डाउन होता रहता है। तो इस प्रक्रिया को हमें ध्यान रखना है कि डायफ्रामिक ब्रीदिंग है, ये इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण है। इससे हमारे जो एब्डोमिनल मसल्स है फिर स्ट्रांग होता है। और ब्रीदिंग में सबसे ज़्यादा कोई वर्क करता है वो हमारा एब्डोमिनल मसल्स है, स्टमक मसल्स जो कहते हैं हम लोग। तो ये मसल्स जब अप एंड डाउन होता है तो हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है, हम स्वस्थ होते चले जाते हैं। तो इस स्वास्थ्य का रहस्य जो हमारे उदर श्वसन में, इसको आपको समझना पड़ेगा। और उसी में जब कपालभाति या भस्त्रिका या अन्य प्रकार प्राणायाम करते हैं तो भी आपको श्वसन की प्रक्रिया है हमें कहते हैं एब्डोमिनली होनी चाहिए। अगर एब्डोमिनली नहीं है, आप एब्डोमेन से नहीं कर रहे हैं, अगर पेट से नहीं कर रहे हैं तो आपके लिए नुकसानदायी हो सकता है। दूसरा वक्षी श्वसन, जब कुंभक लगाने की बात हो तो कुंभक में उदर श्वसन, उदर को भरने के बाद बाद में आपको चेस्ट एरिया को ही फुलानी चाहिए। तो ये प्रक्रिया हमारे क्या है, कुंभक की स्थिति में हम लोग क्या है वक्षी श्वसन करता है, इससे प्राण शक्ति की अभिवृद्धि होती है।
नंबर तीसरा जो ब्रीदिंग, उसे हमने यौगिक ब्रीदिंग का बात कही गई है, तो उसमें क्या करते हैं, सबसे पहले जब श्वास लेते हैं तो पहले पेट को फुलाते हैं। अब जब पेट फूल जाए तो हम कहें चेस्ट वाले भाग को फुलाते हैं। छोड़ने के क्रम को हमेशा विशेष ध्यान रखना चाहिए। ये क्रम ऐसा है कि जब श्वास छोड़ने लगे सबसे पहले आपको चेस्ट वाले श्वसन को, श्वास मतलब चेस्ट वाले एरिया को धीरे धीरे अंदर दबानी चाहिए, अर्थात चेस्ट से श्वास को बाहर निकालना चाहिए। उसके बाद धीरे धीरे आपको पेट से निकालना चाहिए। ये प्रक्रिया सीक्वेंस से आपको करते रहना चाहिए, कंटिन्यूटी में, निरंतर रूप से। तो ये प्रक्रिया को हम लोग कहते हैं, इसे कहते हैं यौगिक श्वसन। महत्वपूर्ण है ये। विशेष तौर से कहा जाए समाधि की अवस्था में, सिद्धि की अवस्था में व्यक्ति इस श्वसन की प्रक्रिया को संपन्न सहज स्वाभाविक रूप से होता है। लेकिन सामान्य क्रम में हम सबको क्या करना चाहिए, उदर श्वसन करना चाहिए। लेकिन ये श्वसन की प्रक्रिया, ये मान लीजिए ये इनवॉलेंट्री है, ये आपके वश में नहीं है। अभी दो चार मिनट तो आप देख करके या मैं जो मैंने बता दिया है तो आप कर लेंगे, लेकिन स्वाभाविक नहीं होगा। स्वाभाविक प्रक्रिया आप भूल जाएंगे क्योंकि आपका इनवॉलेंट्री है। कोई भी व्यक्ति श्वास की श्वसन की प्रक्रिया जानबूझकर नहीं लेता, वे अनजाने में श्वास लेता रहता है। लेकिन योग वही है कि जो हर व्यक्ति हर प्रक्रिया को सजगता के साथ अपने कंट्रोल में, अपने नियंत्रण में रख ले। तो मित्रों, आप नियंत्रण में कैसे रख सकते हैं प्राण को और श्वसन को, इसकी एक टेक्निक मैं चर्चा करता हूं आपको। आप रात्रि में जब सोने जाएं, आप जब रात्रि में जब सोने जाए तो जब बिस्तर पे सो जाए तो इस प्रक्रिया को दोहरा लें। अपने बाएं हाथ को पेट में रख लें और श्वास लें, लंबी गहरी श्वास लें और पेट को फुलाएं और श्वास धीरे धीरे छोड़ते समय उसके अंदर दबाएं। इस प्रक्रिया को लेते रहें और संकल्प ले कि ये मेरा श्वसन की प्रक्रिया, मेरे श्वास प्रश्वास की प्रक्रिया निरंतर ऐसा ही चलता रहेगा। ऐसा संकल्प 21 दिन तक कम से कम, एक्स्ट्रा समय नहीं है। सोते समय सभी लोग सोने के लिए जाते हैं, सोना ही होता है। करवट लेने की अपेक्षा आप इस प्रक्रिया को दोहराते रहिए। 21 दिन में ये आपके कंट्रोल में हो जाएगा और आप जैसा चाहते हैं आपकी श्वसन की प्रक्रिया वैसा ही गतिशील होगा। मित्रों, ये कई रोगों की एक इलाज है, इसलिए महत्वपूर्ण है। जितने भी आप देख पा रहे हैं, आप सबसे निवेदन है कि इस प्रक्रिया को जरूर अपनाएं आप। इसके पश्चात मैं दूसरा मैं आपको बताने वाला हूँ, ये है प्राणायाम के संदर्भ में। जो प्राणायाम हम लोग करते हैं तो प्राणायाम से पहले एक प्रक्रिया होती है जिसका नाम है नाड़ी शोधन प्राणायाम। और प्राणायाम के जो क्रम बताए गए हैं, प्राणायाम के जो चरण बताए, स्टेप्स ऑफ प्राणायाम कहते हैं। प्राणायाम के तीन स्टेप महत्वपूर्ण हैं, इसको आपको ध्यान रखना चाहिए। व्यक्ति आजकल टीवी या अलग अलग प्रक्रियाओं में कई बड़े बड़े योगी हमारे हो गए आजकल, तो वे आपको बहुत सारे प्राणायाम सिखाते हैं, बट उन प्राणायाम ध्यान रखना पड़ेगा आपको इसके स्टेप्स कितने हैं। इस तीन स्टेप कहा गया है, पूरक, कुंभक और रेचक। वैसे तीन स्टेप बताया हूँ, स्टेप चार इसमें है। चार का मतलब कुंभक दो है, एक अंतः कुंभक है और दूसरा है बाह्य कुंभक।
तो अंतः कुंभक वह है जो श्वसन की प्रक्रिया धीरे धीरे श्वास लेते हैं और श्वास लेकर अंदर ही रोक लेते हैं, इसे हम लोग कहते हैं अंतः कुंभक। और धीरे धीरे बाहर निकालकर जब श्वास को बाहर रोक लेते हैं वो बाह्य कुंभक है। तो सबसे पहले योगाभ्यासी को अंतः कुंभक का प्रयास करना चाहिए। जो लंबे समय अंतः कुंभक की प्रक्रिया सिद्ध हो जाए फिर बाह्य कुंभक का अभ्यास करना चाहिए, अन्यथा वायु विकृति की संभावना बनती है, शरीर में गांठें बन जाती हैं, वायु गोला जिसे वायु विकार कहते हैं, महत्वपूर्ण है। और प्राणायाम करने वालों को स्नेहन, स्नेहन अर्थात घी, घी का सेवन करना चाहिए खिचड़ी के साथ विशेषतः, अन्यथा ब्रेन में खुश्की आ जाती है। तो ये महत्वपूर्ण है। और अभ्यासी योगा अभ्यासी को ये चाहिए कि रात में सोते समय गाय की घी हो तो उसे आप नाक में जरूर डालें, अन्यथा आप प्राणायाम ना करें तो ज़्यादा अच्छा है। अगर प्राणायाम का अभ्यास कंटिन्यूटी में कर रहे हैं, एक दो बार तीन बार करते हैं, नहीं तो कोई आवश्यक नहीं है। अगर आधे घंटे पंद्रह मिनट तक कर रहे हैं तो निश्चित तौर से इन बातों को ध्यान रखें, नाक में गाय का घी अवश्य डालें और आप जो खिचड़ी लेते हैं खिचड़ी में घी डालकर जरूर सेवन करें, अन्यथा नुकसान हो सकता है। तो मित्रों मैं ये बता रहा था, अब इसके पश्चात आपको मैं बताने वाला हूँ नाड़ी शोधन, क्योंकि उपनिषद है, योग के जितने भी उपनिषद हैं उन सारे उपनिषदों में महत्वपूर्ण हमारे नाड़ी शोधन को दिया गया है। शरीर में कितनी नाड़ियाँ हैं ये सब आपको पता है, अगर नहीं है तो मैं बता दूं बहत्तर हज़ार नाड़ियों की चर्चा की गई है। जो बहत्तर हज़ार नाड़ी है उन बहत्तर हज़ार नाड़ियों में से हमारे योग शास्त्रों में कहीं कहीं भी चौदह और कहीं कहीं पे दस नाड़ियों को महत्वपूर्ण बताया गया। इन दस में से तीन महत्वपूर्ण हैं। कौन कौन से हैं? ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना। इसमें से सुषुम्ना को महत्वपूर्ण माना गया है और सुषुम्ना जब महत्वपूर्ण है तो सुषुम्ना के अंदर तीन महत्वपूर्ण नाड़ियों के बारे में चर्चा की गई है। वो तीन महत्वपूर्ण नाड़ी है जिसे कहते हैं वज्रा, चित्रा और ब्रह्म नाड़ी। ब्रह्म नाड़ी महत्वपूर्ण है। ब्रह्म नाड़ी में कहते हैं एक पल का ध्यान, एक पल का जो व्यक्ति योगी ध्यान करता है तो वो समाधि की अवस्था में चली जाती है। महत्वपूर्ण है मित्रों, इसलिए नाड़ी की शुद्धि महत्वपूर्ण है। योग के शास्त्र उपनिषद, योग चूड़ामणि उपनिषद महत्वपूर्ण है। योग चूड़ामणि का मतलब होता है योग का शीर्ष, योग का सार। तो योग का शीर्ष है, उस योग के शीर्ष में ही कहा गया है नाड़ी शुद्धि के बारे में। अगर नाड़ी शुद्धि हो जाए तो बाकी सब करने की सहज स्वाभाविक, बाकी प्रक्रिया सहज स्वाभाविक होने लग जाता है। तो नाड़ी शुद्धि कैसे करें, इसके लिए महत्वपूर्ण है आपको ध्यान के आसन बैठना है। हमारे साथी पीछे भी बैठे हुए हैं, इन ध्यान वो सारे प्रक्रियाएं आपको सीक्वेंस में आप देखते चले जाएंगे यहाँ पे। तो नाड़ी शोधन प्राणायाम किस प्रकार से कैसे होगा, इस प्रक्रिया को मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप ध्यान से देखें इसे और हमारे साथी जो पीछे कर रहे हैं उसको आप अनुसरण करें। प्राणायाम के इस क्रम में जिसे हम लोग नाड़ी शोधन प्राणायाम कहते हैं, तो नाड़ी शोधन नाड़ियों का शोधन है। जो बहत्तर हज़ार नाड़ी जो दी गई है उसे शुद्ध करने की प्रक्रिया है। इसके लिए सबसे पहले हम लोग एक ध्यान के आसन बैठते हैं। ध्यान के आसन कौन कौन सा हो सकता है? सिद्धासन, स्वस्तिकासन, पद्मासन। इन ध्यान के जो आसन हैं, इन आसनों में आप बैठ जाएं पहले, हमारे तीनों साथी।
और जो हमारे मित्र देख रहे हैं, आप सबसे भी निवेदन है कि आप सब भी अगर फॉलो करते हैं तो फॉलो कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आप ध्यान के आसन में सहज स्वाभाविक हो, इसका हमेशा ध्यान रखें आप। इसके पश्चात एक हाथ को आप ज्ञान मुद्रा में रखें, बाएं हाथ को, लेफ्ट हैंड को, और राइट हैंड में आप प्रणव मुद्रा लगा लें। प्रणव मुद्रा कैसे होगा, पहले हमारे भाइयों को दिखा लीजिए आप, अपने हाथ देखिए, पहली उंगली इंडेक्स फिंगर और दूसरी उंगली मिडिल फिंगर, दोनों को फोल्ड कर लीजिए और फोल्ड करके ये फोल्ड करके जो मुद्रा बनती है इसे हम लोग प्रणव मुद्रा कहते हैं या प्राणायामिक प्राणायाम की मुद्रा कहते हैं। अब इसको अपने सामने रखें आप। नाड़ी शोधन की प्रक्रिया में सबसे पहले हम लोग बाएं नास्टल, बाएं मतलब आपका है ईड़ा से, ईड़ा नाड़ी से हम लोग श्वास लेते हैं। बाएं नॉस्ट्रल से राइट नॉस्ट्रल को पहले अंगूठे से बंद कर लें आप और लेफ्ट नॉस्ट्रल से आप श्वास लें, लंबी गहरी श्वास भरें और श्वास भरने के बाद उसे थोड़ी देर रोक लें और रोकने के बाद फिर उसे लेफ्ट से बाएं नासिका को छोड़ दें, राइट नॉस्ट्रल बंद करें और धीरे धीरे उसे क्या है छोड़ें, झटके से कभी भी ना छोड़े उसे। अब पूरे छोड़ ले तो फिर थोड़ा क्षण भर के लिए थोड़ा फिर बंद करें आप, और उसके पश्चात पुनः फिर से उसे लेफ्ट से बाएं नॉस्ट्रल से फिर धीरे धीरे उसको लेते रहें। क्रमशः इसी प्रक्रिया को आप दोहराते चले कंटिन्यूटी में। रोकना, रोकने की जो प्रक्रिया है, कुंभक की प्रक्रिया शास्त्रों में कहा गया है यथाशक्ति। यथाशक्ति के लिए सामर्थ्य का जबरदस्ती आप न रोके उसे लंबे समय तक, सामर्थ्य के अनुसार रोके। कंटिन्यूटी बाएं से लें, रोकें, दाएं छोड़ें, छोड़ने के बाद रोकें और रोकने के बाद फिर बाएं छोड़ें, बाएं से दाएं और दाएं से बाएं। उसी प्रकार जिस प्रकार से हम लोग दही का मंथन करते हैं, जब दही के मंथन करते हैं तो उसमें से नवनीत घृत बाहर निकल आती है। मित्रों, वैसा ही प्राण का ये मंथन है। ये बाण के प्राण के बार बार मंथन करने से जो हमारे शरीर की जो नाड़ियां हैं, जो ईड़ा पिंगला सुषुम्ना है, उसके अंदर जो विकृतियां होती है या बहत्तर हज़ार जो नाड़ियाँ उसके अंदर में विकार है, मल जमे हुए हैं, वे सारे के सारे मल जल के नष्ट हो जाते हैं। तो इन मलों की शुद्धि के लिए नाड़ियों का शुद्धि जरूरी है। इसे सीक्वेंस से करते रहें, बहुत आसान है। बाएं नासिका से श्वास लेना है, धीरे धीरे रोकना है, धीरे धीरे राइट नॉस्ट्रल से छोड़ना है, बाहर रोकना है और राइट नॉस्ट्रल मतलब दाएं नासिका से धीरे धीरे फिर से श्वास लेना है, रोकना है और बाएं नासिका से धीरे धीरे बाहर छोड़ देना है। ये प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया को आप पाँच मिनट से शुरू करें, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, पच्चीस मिनट, आधे घंटे तक करने का प्रयास करें।
हमारे शास्त्रों में कहा गया इसे चार जो हमारे महत्वपूर्ण संध्या काल दिया गया है, प्रातः, मध्याह्न, सायं और अर्धरात्रि, ये चार समय हैं। योग तत्वोपनिषद, त्रिशिखी ब्रह्मणोपनिषद और योग चूड़ामणि उपनिषद, इन उपनिषदों में इसके समय, काल और संख्या का भी वर्णन किया गया है। 80 बार एक समय में 80। लेकिन मित्रों आप सुनकर ही शुरू मत कर दीजिएगा, निवेदन है। ये धीरे धीरे सीक्वेंस क्रमशः बनता है। आप पहले 5 बार कीजिए, 15 बार फिर बढ़ाइए उसको, 5-5 क्रम में बढ़ाते चले जाइए आप। आहार विहार का ध्यान रखें आप, और आहार विहार ध्यान रखेंगे तो धीरे धीरे आपको बहुत सारे परिवर्तन दिखाई पड़ेगा। तो अर्धरात्रि में न कर सके तो 3 समय आप प्राणायाम का, 3 समय नहीं 2 समय को शुरू ही कर दें आप। और जो नहीं करते उन्हें निवेदन है कि सुबह के समय खाली पेट, इसके लिए स्नान करके ही करें, कोई एकदम आवश्यक नहीं है। हठयोग के ग्रंथों में तो प्रातः स्नान योगियों के लिए वर्जित है कि एकदम मॉर्निंग में उठकर स्नान कर लें। वो कहते हैं योगाभ्यास जरूरी है। हाथ पैर धो करके, वस्त्र बदल करके, आप स्वच्छ होकर के आप प्राणायाम की प्रक्रिया में बैठ सकते हैं। ठंडी के मौसम हो तो, तो स्नान करना अति आवश्यक नहीं है, लेकिन भारत जैसे देश में तो स्नान करके करें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि समय काल परिस्थिति के अकॉर्डिंग ऋषियों ने हमारे योग शास्त्रों में प्राणायाम के बारे में चर्चा किया गया है। तो इसे आप क्या करें, रेचक, पूरक और कुंभक, इसका जो अनुपात है नाड़ी शोधन का सहज क्रम में यही अनुपात रखें, और जैसे जैसे इस क्रम को आगे बढ़ाते हैं और उस आगे बढ़ाएंगे इसे एक सीक्वेंस में अलग अलग इसका अनुपात रेशियो होता है। पहला रेशियो 1 1 1 का, जितना ले रहे हैं उतना ही अंदर रोकते हैं और जितना अंदर रोकें उतना ही बाहर छोड़ते हैं। इसका अनुपात कहते हैं एक अनुपात एक अनुपात एक। थोड़ा सा जब सिद्धि आ जाए, थोड़ा सा स्थिरता आ जाए लंबे समय करने में, तो मित्रों आपको एक बार जितना ले रहे हैं आप उससे डबल रोकना है और उससे जितना लिया है उतना ही छोड़ना है। काउंटिंग करने के लिए कहा गया है या तो 1 2 3 मनी मन काउंट करें, या तो हमारे अलग अलग उपनिषदों में, ग्रंथ धर्म ग्रंथों में चर्चा की, हठ योग ग्रंथों में वर्णन किया गया है, इसके लिए कोई मंत्रों का या बीज मंत्रों का उच्चारण करें। एक काम दो काज। हम लोग गायत्री मंत्र का प्रयोग करते हैं। श्वास लें तो गायत्री मंत्र, जैसे एक गायत्री मंत्र बोलते हुए धीरे धीरे आपने लिया, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। तो एक बार ले लिया और उसी को दो बार बोलते हुए मन ही मन अंदर रोके और एक बार बोलते हुए बाहर निकाल दें। तो सीक्वेंस उसकी जो गति है वो एक ही समान रहेगा, लेकिन उसकी समय आवर्स बढ़ जाएगा। इसमें गायत्री मंत्र का पूरे पूरे उसके अर्थ चिंतन भी जीवन में आता है और साथ ही साथ उसमें आपका प्राणायाम भी सिद्ध होता है। बट ये सारे प्रक्रिया मानसिक तौर पे करना है।
केवल और केवल इस प्रक्रिया में आपको श्वसन की प्रक्रिया पे आते और जाते हुए श्वास को ही देखना है। लंबी गहरी श्वास आप ले रहे हैं, नासिका से होकर के ग्रीवा प्रदेश, वक्ष स्थल से लेकर के नाभि तक, और नाभि क्यों, पूरे अंगुष्ठ पर्यंत संपूर्ण शरीर में प्राण का संचार। योग चूड़ामणि उपनिषद में तीन महत्वपूर्ण प्राणायाम का वर्णन है, जो परम पूज्य गुरुदेव ने गायत्री महाविज्ञान में इस प्राणायाम का या हमारे गायत्री परिवार में विशेष तौर से इस प्राणायाम का वर्णन होता है, इसे प्राणाकर्षण कहते हैं। मित्रों, आ, आपको जानकर खुशी होगी कि इसका वर्णन योग चूड़ामणि उपनिषद में किया गया है ऋषियों ने। प्राणाकर्षण, नाड़ी शोधन और ओंकार प्राणायाम, तीन प्राणायाम का विशद वर्णन है उसमें। तो प्राणाकर्षण प्राणायाम आप स्वाभाविक सहज क्रम में बैठ करके केवल लंबी गहरी श्वास लेते हैं, दिव्य प्राण की कल्पना करते हैं, अंदर संजोते हैं और जब श्वास छोड़ते हैं तो अपने अंदर की विकार को बाहर निकालते हैं। इसको बार बार करते रहना, इसको कहा गया है प्राण आकर्षण, प्राण का आकर्षण करना पूरे ब्रह्मांड। और जब कभी भी आप प्राणायाम कर रहे हैं तो केवल एक ही प्रक्रिया करनी है आपको, आपको पहले अपनी कल्पना को, अपनी भावनाओं को बड़ा ही स्ट्रांग बना करके, बड़ा ही सेंसिटिव बनाना है कि आपके पूरे आसपास इन्वायरमेंट प्राण से भरा पूरा है, उसे आप धीरे धीरे ले रहे हैं, दिव्य प्राण है। नाड़ी शोधन क्रम को कंटिन्यूटी बनाए रखें। बाएं नासिका से श्वास लें, रोकें, दाएं नासिका से छोड़ दें, दाएं नासिका से श्वास लें, रोकें और बाएं नासिका से धीरे धीरे निकालें। योग शास्त्रों में वर्णन है, सूर्यभेदी मुज्जाई, शीतली शीतकारी तथा भस्त्रिका भ्रामरी मूर्छा प्लावनी त्यष्ट कुंभका, अष्ट कुंभक का वर्णन है। वैसे योग के उपनिषद में दो प्रकार के कुंभक की चर्चा की गई है, सहित कुंभक और केवल कुंभक। केवल कुंभक को करने की आवश्यकता नहीं होती है, श्वास सहज क्रम में रुक जाती है, लेकिन सहित कुंभक में इस रेशियो जो मैंने बताया है one one one, one two one, one two two और वन फोर टू, ये चार रेशियो महत्वपूर्ण है। लास्ट सबसे अंतिम रेशियो है वन फोर टू का है, सोलह सोलह चौंसठ बत्तीस कहते हैं। तो इस प्रक्रिया को हमें भी ध्यान रखना चाहिए, लेकिन स्वाभाविक में प्रारंभिक स्थिति में इस प्रक्रिया को नहीं कर सकते तो एक अनुपात एक अनुपात एक का ही क्रम हमें चलाना चाहिए। अब धीरे से अपने हाथ को नीचे कर लीजिए आप।